c section यानी कि बड़े ऑपरेशन के बाद, बच्चे की पैदाइश के बाद जो है औरत बहुत ज़्यादा जिस्मानी और ज़हनी जो है वो पेन से गुजर रही होती है। और इस दौरान जो है वो ख़वातीन को यही फ़िक्र होती है कि हम खुराक में क्या खाएं जो उनका वज़न जो है वो भी कंट्रोल हो, जो लटका हुआ पेट है वो भी वापस आ जाए और जितनी उनके अंदर कमज़ोरी और थकन जो है उसके महसूसात आ रहे हैं वो भी ठीक हो जाए। तो बेसिकली आज की इस वीडियो हम c section मॉम्स के लिए एक diet plan जो है वो शेयर करेंगे। मेरा नाम maria nadeem khan है, मैं क्लिनिकल न्यूट्रिशनिस्ट और रजिस्टर्ड डाइटिशियन हूँ। तो बेसिकली आज की वीडियो में मैं c section मॉम्स के लिए एक diet plan जो है वो शेयर करूँगी ताकि उनके बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं c section बड़े ऑपरेशन के में पैदाइश के बाद जो है क्या खाना चाहिए वो उसके जवाब जो है उनको मिल जाए। तो बेसिकली अगर हम diet plan की बात करें तो हम शुरू करेंगे नाश्ते से, यानी कि c section मॉम को नाश्ते में क्या खाना चाहिए। तो अगर नाश्ते में मैं बात करूं तो उसमें दलिए से बेहतरीन ग़िज़ा जो है वो बिल्कुल नहीं हो सकती। दलिए में हमारे पास वैरायटी ऑफ दलिया आ जाता है, यानी कि अगर आपको oats का दलिया पसंद है, गंदम का पसंद है या जौ का पसंद है, इनमें से आप कोई भी जो है वो दलिया खा सकती है। फिर आपने दलिया बनाना कैसे है? दलिया आपने बेसिकली दूध में बनाना है जो बलाई से उतरा हुआ दूध होगा और उसमें आप नट्स और सीड्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपके लिए एक बेहतरीन ग़िज़ा होगी और जिसके अंदर आपके नट्स और सीड्स का इस्तेमाल मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि बहुत सारी ख़वातीन जो है वो c section के बाद पंजीरी का इस्तेमाल कर रही होती है और पंजीरी के मेन इंग्रेडिएंट्स में हमारे पास सीड्स और नट्स आते हैं। तो यही पंजीरी के इंग्रेडिएंट्स हम अगर दलिए में इस्तेमाल कर लेंगे तो आपको बहुत ही सेहत बख्श जो है वो नाश्ता फराहम होगा। ऐसा नाश्ता जो लो इन कैलोरीज भी होगा और न्यूट्रिएंट डेंस भी होगा। फिर हम Mid-morning जो है वो स्नैक्स की तरफ आते हैं कि आपने lunch के और नाश्ते के दरमियान में जो है वो क्या खाना है। तो बेसिकली ये आपका बहुत ही ज़बरदस्त टाइम है कि जब आप फ्रूट की कंजम्पशन कर सकती हैं। जो भी मौसमी फ्रूट आपके पास है आप उसको इस्तेमाल कर सकती हैं। उसमें जैसे कि आजकल हमारे पास सेब है, हमारे पास केला है, हमारे पास जामुन है, खुबानी है, आलू बुखारा है, आम है, इनमें से कोई भी फल जो है वो आप इस्तेमाल कर सकती हैं। अगर आप इसका कॉम्बिनेशन sunflower seeds के साथ बना लें तो वो आपके लिए बहुत ज़बरदस्त हो जाएगा। इसके बाद हमारे पास आती है lunch की बारी। तो बेसिकली मैं आपको ये बताती जाऊँ क्योंकि अगर हम c section मॉम्स वज़न कम करना चाह रही हैं तो दिन में एक दफ़ा जो है वो रोटी रखें। उसमें आप देख लें कि आपका कंफर्ट टाइम क्या आ रहा है, यानी कि lunch टाइम में आपको क्रेविंग्स हो रही है रोटी की तो आप इस टाइम ले सकते हैं, और हो सकता है आपको dinner में जो है वो रोटी की तलब होती हो तो आप dinner में ले सकते हैं, लेकिन एक टाइम आपको स्किप करनी है। तो बेसिकली आप lunch में जो है वो सैलड्स का इस्तेमाल करें। मिक्स वेजिटेबल और फ्रूट सैलड का इस्तेमाल किया जा सकता है। जैसे कि आजकल गर्मियां हैं तो हम Yogurt salad का इस्तेमाल कर सकते हैं जिसमें दही फुल्कियाँ टाइप जो है वो सैलेड का इस्तेमाल हो सकता है, जिसके अंदर आप क्यूकम्बर और लेटस लीव्स और मूली के पत्ते और बहुत सारी चीज़ें जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद हमारे पास इवनिंग टाइम आ जाता है। इवनिंग टाइम में आप जो है वो दूध इस्तेमाल कर सकती हैं। दूध के अंदर आप जो है फूल मखाने रोस्ट करके वो भी ऐड कर सकती हैं। इसके अलावा आप Green Tea का इस्तेमाल भी कर सकती हैं जिसमें कि सिनामन टी आती है, मिंट टी आती है।
और इसके अलावा जो है अगर आपका दिल कर रहा है कि आप नॉर्मल Black Tea लें तो उसका कॉम्बिनेशन आप एक Boiled egg के साथ भी कर सकते हैं। तो बेसिकली हमने प्रोटीन्स के ऊपर जो है वो फोकस करना है c section मॉम्स के लिए, क्योंकि उनकी जो स्टिचेस हैं उनको हील होने के लिए प्रोटीन्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो जब हम प्रोटीन्स की बात करें तो dinner में जो है मैं हाईलाइट करूँगी Protein रिच Dinner जो है मैं रिकमेंड करूँगी कि आपके प्रोटीन्स की मिकदार आपके Dinner में होनी चाहिए। यानी कि Dinner में आप जो भी सालन खा रहे हैं उसमें आपकी Protein की मिकदार हो, चाहे वो कीमा हो, चाहे वो मटन हो, चाहे वो चिकन हो या वो Kebab की फॉर्म में भी हो सकता है। तो बेसिकली बीफ को हम अवॉइड करेंगे। बीफ को हम इसलिए अवॉइड करेंगे क्योंकि बीफ जो है वो जाके ब्लोटिंग करता है, पेट पे गैस बनाता है और जब ये गैस बनती है तो आपके स्टिचेस में पेन होने का खदशा होता है। तो प्रोटीन्स को हमने हाई रखना है अपने Dinner में। साथ आप रोटी का, साथ आप सैलेड का, साथ आप रायते का कॉम्बिनेशन बना के my plate concept को फॉलो कर सकती हैं। और इसके अलावा सोने से पहले जो है आप हल्दी वाला दूध जो है Golden Milk ज़रूर इस्तेमाल करें ताकि आपके स्टिचेस को हील होने में बहुत ही जो है वो फ़ायदेमंद हो। तो बेसिकली ये वो एक diet plan था जो c section मॉम्स जो है आफ्टर c section ज़रूर जो है वो अप्लाई कर सकती हैं, क्योंकि बहुत सारी माएँ जो है वो दूध भी पिला रही होती हैं तो उसके लिए उनकी ग़िज़ाई ज़रूरियात का पूरा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उनको ताकत की भी ज़रूरत है, जिस्मानी तौर पे भी और मेंटली तौर पे भी। तो बेसिकली आपको अपनी भी सेहत का ख्याल रखना है और अपने जो बच्चा आपका पैदा हुआ है उसकी सेहत का भी ख्याल रखना है। Thank you so much.